सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं आपका दोस्त विनब दीपू और आज सुबह जो है ना वो एक ब्लॉग शूट करने आए थे इस साइड दीघा के साइड। तो सोचे क्यों ना जा रहे हैं जेपी सेतु के उस साइड, मतलब Chhapra एनएच की तरफ शीतलपुर के आसपास में। तो सोचे कि नया गांव शीतलपुर जा रहे हैं तो ये भी छोटा सा जो एक अपडेट है वो आप लोग के साथ शेयर करें। तो आज का व्लॉग जो है, इस व्लॉग में क्या कुछ दिखाने वाले हैं उसके बारे में बता दें। वैसे सनराइज़ देख रहे हैं क्या ज़बरदस्त है, मतलब सुबह का जो सनराइज़ है वो अल्टीमेट रहता है। आज कल जो सुबह है ना वो काफ़ी हेजी हेजी मौसम है और ठंडा आने वाला है, तो अभी का जो मॉर्निंग है वो अल्टीमेट रहता है। और एक और बात बता दें कि अभी जस्ट जो है वो हम मरीन ड्राइव गंगा पाथवे होते हुए और जेपी सेतु में जो डबल लाइन रेल का काम हो रहा था वो दोनों दोनों चीज़ को एक ब्लॉग में शूट किए हैं। और अब जा रहे हैं हम जेपी सेतु के उस साइड। और जेपी सेतु के उस साइड जैसे हम लोग जाते हैं तो हम लोग देखते हैं कि एक फ्लाईओवर बन रहा है जो कि Patna को Chhapra एनएच और Chhapra हाजीपुर जाना जो है वो और इजी हो जाएगा। Patna से अगर आप जा रहे हैं तो, या Chhapra या हाजीपुर से Patna आ रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। तो वो फ्लाईओवर क्या कुछ अपडेट है, क्या नया अपडेट है, कितना काम हुआ है, हर एक डिटेल जो है वो शेयर करेंगे इस ब्लॉग में। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस ब्लॉग में बने रहना है। और चलते हैं हम लोग आगे और देखते हैं वहाँ क्या कुछ काम हुआ है, कितना काम हुआ है। मेनली आज उसका अपडेट शेयर करने वाले हैं क्योंकि ये जो फ्लाईओवर है ना वो बहुत मेजर पार्ट है। ये फ्लाईओवर जैसे बन के कंप्लीट हो जाएगा तो हम लोग को राइड करना एकदम इजी हो जाएगा, ट्रैवल करना एकदम इजी हो जाएगा। तो बिना देर किए चलते हैं डायरेक्ट वहीं पे। सो फाइनली अगर बात करें तो हम लोग जो है वो जेपी सेतु ब्रिज क्रॉस कर गए हैं। और जैसे जेपी सेतु ब्रिज क्रॉस करते हैं तो मौसम और औसम हो जाता है क्योंकि Patna के साइड में तो थोड़ा पॉल्यूशन लेवल काफ़ी हाई रहता है, तो उतना मतलब अच्छा फील नहीं आता है जितना फ्रेश एयर इधर फील होता है। इधर का जो फ्रेशनेस है वो ज़बरदस्त है। तो अभी फ़िलहाल जो है वो हम लोग जेपी सेतु क्रॉस किए हैं और जा रहे हैं बजरंग चौक वाला फ्लाईओवर होते हुए डायरेक्ट चलेंगे Chhapra एनएच पे और आप लोग को दिखाएंगे कि वहाँ क्या कुछ काम हुआ है, कितना काम हुआ है। तो जैसे हम लोग थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो हम लोग बजरंग चौक के पास पहुंच जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, वही बजरंग चौक जहाँ से हम लोग चौक के मतलब चौक पे जो फ्लाईओवर है उसके नीचे से रास्ता है, राइट हैंड साइड होके भी डायरेक्ट चले जाते हैं सोनपुर के तरफ या हाजीपुर के तरफ, और सीधा भी रास्ता है, तो दोनों ऑप्शन रहता है वहाँ पे। तो फाइनली हम लोग बस पहुँच गए हैं बजरंग चौक वाले फ्लाईओवर पे। जी हाँ दोस्तों, बजरंग चौक वाले फ्लाईओवर पे आ गए हैं। और ये जो फ्लाईओवर है ना ये भी ज़बरदस्त है। मतलब इस फ्लाईओवर खुद में एक यूनिक है। यूनिक इस वजह से है क्योंकि ये bihar का सबसे Hi-Tech फ्लाईओवर है। Hi-Tech इस वजह से बोल रहा है वो आपको इस ब्लॉग में दिखा देंगे कि Hi-Tech इसको किस लिए बोल रहा है और इसके पीछे क्या रीज़न है Hi-Tech बोलने का। वैसे आपको बता दें कि इस साइड जो है ना पूरा गांव का एरिया है इस साइड में पूरा, और जैसे हम लोग सीधे आगे बढ़ेंगे तो ये ये फ्लाईओवर डायरेक्ट चला जाएगा Chhapra एनएच पे।
अगर ये फ्लाईओवर डायरेक्ट कनेक्टेड हो जाए Chhapra एनएच से तो क्या हो जाएगा कि हम लोग को ट्रैवल करना काफ़ी इजी हो जाएगा। मतलब हम लोग डायरेक्ट अटल पथ फेज़ टू जैसे कंप्लीट हो जाएगा तो अटल पथ होते हुए जेपी सेतु आएंगे, जेपी सेतु होते हुए डायरेक्ट इस ये फ्लाईओवर बजरंग चौक वाले फ्लाईओवर यूज़ करते हुए सीधे Chhapra एनएच पे आ जाएंगे। और Chhapra एनएच पे आएंगे, Chhapra और हाजीपुर सोनपुर इस साइड में कहीं भी जाना हो तो बहुत ईजी हो जाएगा हम लोग को ट्रैवल करना। तो इस वजह से इस प्रोजेक्ट पे खास ध्यान दिया जा रहा है। वैसे आपको एक छोटा सा अपडेट दे दे कि अटल पथ फेज़ टू का जो काम है ना, वो भी काम स्टार्ट हो गया है और लगभग जो है वो न्यू ईयर में, मतलब नए साल में ये सब जो प्रोजेक्ट है ये बन के कंप्लीट हो जाएगा। मतलब अब अक्टूबर का महीना आ गया है तो कुछ महीनों का बात है, कुछ महीना में ये सब जो प्रोजेक्ट है ये सब बन के कंप्लीट हो जाएगा पूरा। और जैसे ये सब प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा ना, bihar और Patna का रोड कनेक्टिविटी और भी अच्छा हो जाएगा। मतलब हम लोग कम से कम टाइम में ट्रैवल कर पाएंगे। और जैसे एक बार कनेक्टिविटी अच्छा हो जाएगा बाहर आउटर, मतलब गांव साइड से शहर का कनेक्टिविटी अल्टीमेट वाला हो जाएगा, उसके बाद क्या है कि डेवलपमेंट जो है वो एक अच्छे लेवल का होगा। कोई भी आदमी कहीं भी ट्रैवल कर रहा है, कम से कम टाइम लगेगा तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा और दूर से मतलब ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर पाएंगे, कहीं भी जाना हो आना हो या किसी भी काम पर्पज़ से, क्योंकि हमेशा लोग ट्रैवल करते रहते हैं। तो रोड कनेक्टिविटी बेस्ट पार्ट है, ये बनना बहुत ज़रूरी है। वैसे अगर Hi-Tech फ्लाईओवर का अगर बात करें ना इसका, तो अभी हम लोग जस्ट थोड़ा आगे चलेंगे, वहाँ आपको दिखाएंगे कि इस फ्लाईओवर को Hi-Tech नाम क्यों दिए हैं। इसके पीछे एक रीज़न है, वहाँ पे इसका ऑफिस है, वो दिखा देंगे आपको। वैसे आपको बता दें कि ये जो फ्लाईओवर है ना, यहाँ पे वेट मेज़रमेंट मशीन लगा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग हेवी व्हीकल जो भी आता है वहाँ वेट मेज़रमेंट मशीन लगा हुआ है यहाँ पे। और उस साइड वाला फ्लाईओवर भी बन के लगभग कंप्लीट हो गया है। वैसे आपको दिखा देते हैं, ये जो फ्लाईओवर है ये बन के कंप्लीट, उधर भी चलेंगे। वैसे आपको यहाँ दिखा देते हैं, ये जो ऑफिस देख रहे हैं ना सेटअप, यहीं पे है वो वेट मेजरमेंट मशीन का ऑफिस है। और उस साइड में है सिग्नल। अगर कोई हेवी व्हीकल आएगा, ओवर वेटेड व्हीकल, वहाँ पे रेड सिग्नल जल जाएगा, ऐसे ग्रीन रहेगा। और ये वाला जो फ्लाईओवर है ये डायरेक्ट कनेक्ट कर देगा Hajipur Chhapra एनएच को। तो अभी हम लोग चलते हैं इस फ्लाईओवर के ऊपर, थोड़ा दिखाते हैं आपको। वैसे एंटी सन है, इस साइड में सनराइज़ हुआ है तो विजिबिलिटी उतना अच्छा नहीं होगा एंटी सन की वजह से। वैसे अब तो कैमरा अपग्रेड कर दिए हैं तो विजिबिलिटी होगा, बट कोई बात नहीं। इस साइड में पूरा छाई बिछा दिया गया, मतलब पिचिंग का काम नहीं हुआ, बाकी सारा काम इस साइड में फ़िलहाल हो चुका है अप्रोच रोड का भी। तो जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा वैसे हम जेपी सेतु से सीधा आएंगे और सीधा Hajipur Chhapra एनएच पे चले जाएंगे फ्लाईओवर के थ्रू। इसीलिए ये जो फ्लाईओवर है ना, ये काफ़ी मेजर पार्ट है।
तो आगे जाना पॉसिबल है नहीं, तो हम लोग चलते हैं यू टर्न लेके और वापस सर्विस लेन वाले रोड से नीचे चलते हैं और दिखाते हैं नीचे का क्या कुछ सीन है, उस साइड का व्यू दिखाते हैं आपको और उस साइड में क्या कुछ काम हुआ है, ये जो फ्लाईओवर है ये कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा वो तो देखने पे पता चल जाएगा। वैसे हम लोग आगे चलेंगे तो ये पता चल जाएगा। वैसे आपको ओवरऑल बता दें कि नेक्स्ट ईयर जो है ये फ्लाईओवर बन के कंप्लीट होने वाला है और अगले साल के मार्च तक में चालू हो जाएगा, अगर सब कुछ अच्छा रहा तो। तो चलते हैं हम लोग आगे की तरफ इस साइड में, और इस साइड जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे ना तो हम लोग को पुराना वाला अभी जो हाजीपुर Chhapra एनएच है, पुराना वाला रोड है वो जस्ट यहीं पे है, और उस नया वाला जो Chhapra एनएच रोड है वो आगे है। तो वो अगर जाना है तो इस फ्लाईओवर के थ्रू हम लोग जा सकते हैं, बट फ्लाईओवर जो है वो पूरा कनेक्टेड नहीं है, इस वजह से अभी हम लोग फ्लाईओवर के थ्रू आगे नहीं जा पाते हैं। वैसे एक बार जैसे इसका कनेक्शन हो गया ना तो ज़बरदस्त हो जाएगा। ये देख रहे हो, यहीं पे मेनली काम बचा हुआ है, ये मेजर पार्ट का काम है, बाकी जो काम है वो हो चुका है। ये देख सकते हैं ये हाजीपुर Chhapra एनएच है, और इस साइड अगर सीधे आगे बढ़ेंगे तो हम लोग चले जाएंगे हाजीपुर Chhapra एनएच नया वाला, ये पुराना वाला था और आगे हम लोग बढ़ेंगे तो नया वाला। वैसे इसके आगे जाने का ऑप्शन जो है वो कुछ ठीक ठीक नहीं लग रहा है, मतलब पूरा उस साइड में जो है वो है हाजीपुर Chhapra एनएच और इस साइड में पूरा मड स्लस मतलब पूरा कादो कीचड़ है, तो जाएंगे तो पूरा पैंट वैंट पैर वैर सब गंदा हो जाएगा। तो आगे नहीं जाएंगे, यहीं से आपको दिखा देते हैं। वैसे ये जो फ्लाईओवर है ना वो उस इस ये वाला जो पार्ट है ये मेन कनेक्ट होने वाला है, ये पुराना वाला एनएच है और उस साइड में है नया वाला एनएच। तो ये वाला फ्लाईओवर जैसे बन के कंप्लीट हो जाएगा ना, हम लोग ट्रैफिक फ्री जो है वो राइड कर पाएंगे। मतलब Patna से हाजीपुर Chhapra ये सब रूट में अगर जाना हो तो एकदम ट्रैफिक ट्रैफिक फ्री राइड कर पाएंगे, मतलब बिंदास होके बिना कोई टेंशन के। तो आने वाले टाइम में जल्दी ही ये भी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। और हम जो है वो इस टाइप का वीडियोस आप लोग के साथ शेयर करते रहते हैं और आप लोग ढेर सारा प्यार देते रहते हैं, तो काफ़ी अच्छा लगता है, मज़ा आता है। वैसे बता दें आपको कि आज का जो ये वीडियो है ना, ये एक वॉइस ओवर वीडियो है। वॉइस ओवर के पीछे एक रीज़न है, क्योंकि मेरा माइक जो है ना वो प्रॉपर वर्क नहीं किया और जब हम वीडियो शूट करके आए तो देखे कि वीडियो म्यूट है, इसी वजह से दो तीन दिन से वीडियो नहीं आ रहा था, थोड़ा मूड ऑफ हो गया था इस वजह से। वैसे अब उस पर वर्क कर रहे हैं, जल्दी ही उसको ठीक कर देंगे, वैसे टेंशन मत लीजिए। तो आज का व्लॉग जो है वो यहीं पे एंड कर देते हैं, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।